Hi guys, welcome to creating wealth. तो देख लेते हैं कि कल कुछ और कंपनीज़ के जो हैं रिजल्ट्स आते हुए दिखे, उनमें से कुछ चुनिंदा कंपनीज़ के रिजल्ट्स मैं आपके सामने जो है रखना चाहूँगा। और हो सकता है इनमें से कोई स्टॉक आपके पास में जो है ऑलरेडी हो या आप जो है लेने की सोच रहे हो, तो थोड़ा सा रिजल्ट्स पे ज़रूर जो है एक नज़र मार लें। तो यहाँ पे आप ये एक्चुअल फिगर्स वाला जो कॉलम्स देख रहे हैं, ये सारा का सारा जो है करोड़्स के अंदर है। ये जो है एक्चुअल फिगर्स वाला कॉलम, ये सारी की सारी जो डिजिट्स हैं ये करोड़्स के अंदर हैं। एंड डिफरेंस वाला जो कॉलम है ये सारा परसेंट के अंदर है। एबिटडा मार्जिन वाला जो कॉलम है वो भी परसेंट के अंदर है। आगे जो आप जो कॉलम्स जो देख रहे हैं, जैसे डिविडेंड वाला कि कंपनी ने जो है कितना डिविडेंड दिया है, और साथ के साथ बोनस वाला भी कॉलम दिया गया है कि कितना जो है कंपनी ने बोनस दिया है। तो सबसे पहले जो है रिजल्ट आया हुआ है अंबर एंटरप्राइजेस का। अंबर एंटरप्राइजेस की अगर बात करें तो ये एक्चुअली क्या है, सीजनेबल स्टॉक है। सीजनेबल स्टॉक क्या है कि बेसिकली छः महीने जब ज़्यादा से ज़्यादा जो गर्मी पड़ती है तो उस समय पे इनकी जो है प्रॉफिट और एक रेवेन्यू की अगर बात करेंगे ज़्यादा अच्छा खासा जो है जनरेट होता है। तो इसको हम कंपेयर क्वार्टर ऑन क्वार्टर नहीं कर सकते, तो ये कंपेयर होगा year on year quarterly level पे। तो वहाँ पे अगर परफॉर्मेंस देखेंगे तो कोई ख़ास जो है अच्छी आती हुई नहीं दिख रही है, जैसा मैं आपके सामने जो है रखता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप इनकम की बात करेंगे, ट्वेंटी परसेंट जो है इनकम के अंदर ग्रोथ ज़रूर है, लेकिन आप प्रॉफिट में देखेंगे तो ट्वेंटी टू परसेंट जो है प्रॉफिट के अंदर डिक्लाइन है। अब इसको कह सकते हैं कि इनपुट कॉस्ट जो है ज़्यादा लगते हुए दिखी है, रॉ मटेरियल के प्राइस जो है ज़्यादा इंक्रीज होते हुए दिखे हैं, ब्ला ब्ला, बेसिकली ये सारी चीज़ें जो है कह सकते हैं। लेकिन एक स्ट्रॉन्ग कंपनी और इस तरीके की अगर पोजीशन पे जो खड़ी हो जिससे कि जो है काफ़ी उम्मीदें हैं, और उन सब चीज़ों को अगर देखा जाए तो मैं कहूँगा कि एक अच्छे रिजल्ट जो है इस कंपनी ने नहीं पोस्ट किए हैं। और स्टॉक में जो है आप देख ही रहे हैं कि एक जो अपसाइड का जो मूवमेंट जो इसके अंदर जो बना हुआ था वो इस समय पे जो है बिल्कुल बिगड़ सा गया है। अब देखने वाली बात होगी कि नेक्स्ट क्वार्टर बेसिकली कैसा जाता हुआ दिखता है। अगर वो भी क्वार्टर अगर भारी पड़ता है प्रीवियस ईयर वाले क्वार्टर पे, अगर भारी अगर नहीं पड़ता है वो, तो फिर समझेंगे कि कुछ खास जो है इस बार इनको जो है एक इनके कुछ चीज़ें जो है हाथ में नहीं लगी हैं, अच्छा कोई इम्प्रूवमेंट जो है देखने को नहीं मिला, और पॉसिबिलिटी है कि स्टॉक भी जो है चलता हुआ नहीं दिखेगा आपको। अब यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं डिविडेंड, हालांकि इसने कुछ नहीं दिया है। मार्जिन भी आप देखेंगे तो इनके मार्जिन कोई ऐसे ज़्यादा अच्छे मार्जिन नहीं है, डुअल डिजिट के अंदर मार्जिन नहीं है, सिंगल डिजिट के अंदर जो है इनके मार्जिन हैं, और वो भी देखेंगे तो सात आठ परसेंट के मार्जिन है। अब ये इनपुट कॉस्ट का प्रेशर अगर आगे अगर कंटिन्यू रहा तो ये कंपनी झेल भी पाएगी या नहीं झेल पाएगी, ये भी देखना थोड़ा मुश्किल होगा। तो यहाँ पर अगर बात करते हैं ईयर ऑन ईयर कैसी परफॉर्मेंस रही है ईयर एंडेड के हिसाब से, तो वहाँ पर ठीक है परफॉर्मेंस, थर्टी एट परसेंट जो है इनका एक इनकम में जो है ग्रोथ देखने को मिल रही है। प्रॉफिट में भी अगर आप देखेंगे तो 34% की जो है प्रॉफिट के अंदर भी जो है ग्रोथ है। अदरवाइज लेकिन थोड़ा देखा जाए तो ये वाला क्वार्टर जो है निराशाजनक रहा है, जबकि प्रीवियस ईयर में जो है ये जो क्वार्टर था वो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म जो है करता हुआ दिखा था प्रॉफिट के अकॉर्डिंगली अगर देखा जाए तो। तो देखते हैं आगे किस तरीके की जो है परफॉर्मेंस ये कंपनी दिखाती हुई नज़र आएगी। तो यहाँ पे लेकिन इतना ज़रूर है कि एक इनकम जो है, इनकम में ज़रूर जो है 21% की ग्रोथ है क्वार्टर एंडेड में ईयर ऑन ईयर के हिसाब से। देखें नेक्स्ट को नेक्स्ट स्टॉक है वो है JK Paper. JK Paper ने वाकई में जो है एक अच्छे खासे रिजल्ट दिए हैं और स्टॉक भी जो है बूस्ट हो चुका है, मतलब एक अच्छा खासा स्टॉक भी जो है नीचे से ऊपर आ चुका है। आप देख सकते हैं क्वार्टर एंडेड इनकी परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार आई है और ईयर एंडेड भी परफॉर्मेंस बहुत ही गजब की आते हुए देखी है। इनके मार्जिन्स भी अगर आप देखेंगे तो रिटेन करते हुए दिख रहे हैं और कहीं ना कहीं मार्जिन्स जो है थोड़ा बहुत इंक्रीज ही होते हुए दिख रहे हैं। अगर आप ईयर एंडेड देखेंगे तो 23% से मार्जिन हो चुके हैं 27। इस बार इन्होंने जो है साढ़े पाँच रुपये का डिविडेंड भी दिया है। बात कर लेते हैं कि नेक्स्ट स्टॉक जो है बालकृष्ण इंडस्ट्री, क्वालिटी स्टॉक। आप देखेंगे टायर सेक्टर्स के स्टॉक्स के काफ़ी जो है रिजल्ट्स आ चुके हैं। Apollo tyre, CEAT, MRF margin sustain नहीं कर पा रहे हैं, प्रॉफिटेबिलिटी नहीं आ पा रही है। वहाँ पे ये क्वालिटी कंपनी जो है प्रॉफिट भी जनरेट करके दिखा रही है, हालांकि प्रॉफिट कम है लेकिन जनरेट कर रही है, क्योंकि इनके इन हाउस जो है रॉ मटेरियल कंपनी जो है कहीं ना कहीं बनाती हुई दिख रही है, मैन्युफैक्चरिंग करती है इन हाउस रॉ मटेरियल का, तो वो कहीं ना कहीं इस कंपनी के जो है एक फेवर में जाता हुआ दिख रहा है। इस बार अगर क्वार्टर क्वार्टर की अगर परफॉर्मेंस देखेंगे बहुत ही शानदार आते हुए दिख रही है। ईयर ऑन ईयर भी अगर आप देखेंगे क्वार्टर एंडेड से तो आप देखेंगे एक परसेंट का डिक्लाइन है जस्ट ओनली प्रॉफिट के अंदर, मतलब रिटेन किया है प्रॉफिट। बेहतर परफॉर्मेंस इस कंपनी की तरफ से जो है देखने को मिल रही है। ईयर एंडेड आप परफॉर्मेंस देखेंगे बहुत ही शानदार है, 47% इनकम के अंदर ग्रोथ, 22% प्रॉफिट के अंदर ग्रोथ और 23% इबिटदा के अंदर ग्रोथ। और मार्जिन्स तो क्या कहने इनके मार्जिन्स हालांकि थोड़े कम हुए हैं, 33% से जो है 28% जो है मार्जिन्स आते हुए दिख रहे हैं, लेकिन तब भी आप देखेंगे मार्जिन्स कंपनी के जो है बहुत ही शानदार हैं। चार रुपये का इन्होंने जो है इस बार डिविडेंड भी दिया है। चलते हैं कुछ और कुछ और जो है स्टॉक्स के जो है रिजल्ट देखते हैं। तो इसमें आप देखेंगे आइशर मोटर, आइशर मोटर ने भी हालांकि निराश नहीं किया है, इन्हों इनकी भी परफॉर्मेंस ठीक रही है। आप क्वार्टर एंडेड देखेंगे quarter on quarter and year on year and आप देख सकते हैं ईयर एंडेड परफॉर्मेंस हर जगह पर सही रही है, कहीं भी आपको जो है नेगेटिव नहीं देखने को मिलेगा, मतलब डिक्लाइन नहीं देखने को मिलेगा, चाहे प्रॉफिट में चाहे इनकम में बेहतर परफॉर्मेंस है। मार्जिन भी कहीं ना कहीं जो है कंपनी सस्टेन करती हुई दिख रही है, ये भी चीज़ें अच्छी हैं। और ट्वेंटी वन रुपीज़ का इन्होंने जो है इस बार डिविडेंड भी दिया है, तो बहुत ही बढ़िया जो है परफॉर्मेंस कंपनी की तरफ से। कार्बोरंडम की अगर बात करें तो कार्बोरंडम का भी एक बार देख लेते हैं परफॉर्मेंस कैसा रहा है। तो यहाँ पे अगर क्वार्टर एंडेड परफॉर्मेंस देखेंगे कोई खास नहीं आती हुई दिख रही है, इनकम में भी कोई खास ग्रोथ नहीं है, डिक्लाइन ही देखने को मिल रहा है क्वार्टर क्वार्टर लेवल पे। प्रॉफिट में भी डिक्लाइन है, फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट में डिक्लाइन है। आप देखेंगे ईयर एंडेड और क्वार्टर एंडेड में ईयर ऑन ईयर तो बस जस्ट ओनली आपको फिफ्टीन परसेंट इनकम के अंदर जो है ग्रोथ मिलेगी, अदरवाइज देखेंगे आपको हर प्रॉफिट में डिक्लाइन देखने को मिलेगा।
ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस ठीक है, लेकिन ठीक है कहेंगे मतलब एक एवरेज रिजल्ट जिसको हम कह सकते हैं आते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे अगर मार्जिन की बात करें, चलो ठीक है, मार्जिन उन्नीस परसेंट से अठारह परसेंट हुए, मतलब अठारह उन्नीस परसेंट का जो है कंपनी मार्जिन कर रही है, ठीक। लेकिन ये वाले क्वार्टर में मार्जिन जो है इसको ज़्यादा ही गिरते हुए दिख रहे हैं, पंद्रह परसेंट के जो है मार्जिन आते हुए दिख रहे हैं। दो रुपये का इस कंपनी ने जो है डिविडेंट भी दिया है। Triveni Turbine, ये कंपनी वाकई में जो है एक बेटर परफॉर्म करती हुई दिखी है। और इस बार की अगर परफॉर्मेंस देखेंगे तो क्वार्टर क्वार्टर के हिसाब से अगर छोड़ दिया जाए तो यहाँ पे अगर क्वार्टर एंडेड अगर ईयर ऑन ईयर अगर आप देखेंगे बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस है। इनकम में थर्टी फोर परसेंट की ग्रोथ है, प्रॉफिट में फोर्टी थ्री परसेंट की ग्रोथ है। और ईयर ऑन ईयर अगर वाई ऑन वाई अगर रिजल्ट देखें बहुत ही शानदार रिजल्ट है कंपनी के। और मार्जिन भी देखेंगे तो बाईस तेईस परसेंट के आसपास के कंपनी जो है मार्जिन भी कर रही है। एक रुपये पचपन पैसे का इन्होंने जो है डिविडेंट भी दिया है। तो बढ़िया रिजल्ट जो है कंपनी के। Triveni Turbine. Nazara Technologies, इधर देखेंगे तो आप यहाँ पे कोई क्यू ऑन क्यू पे जो है कोई परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं आती हुई है, डिक्लाइन देखने को मिलेगा इनकम में प्रॉफिट के अंदर। लेकिन वाई ऑन वाई पे आप देखेंगे तो आपको जो है अपसाइड देखने को मिलेगी। एंड वाई ऑन वाई अगर आप ईयर एंडेड देखेंगे तो बढ़िया परफॉर्मेंस आती हुई दिखी है, लेकिन ये क्यू ऑन क्यू जो गिरता हुआ दिख रहा है, आप देख सकते हैं सेवेंटी वन परसेंट जो है प्रॉफिट के अंदर डिक्लाइन है। तो ये देखने वाली बात होगी कि आगे किस तरीके से जो है ये कंपनी प्रॉफिट को जो है रिटेन कर पाती है। हालांकि इनके मार्जिन्स भी आप देखेंगे तो कोई इनके जो मार्जिन्स है वो इंप्रूव होते हुए दिख रहे हैं, लेकिन ग्यारह परसेंट से मार्जिन जो है आप देखेंगे year ended Y on Y तो परफॉर्मेंस बढ़िया है, ग्यारह परसेंट से सत्रह परसेंट के जो है मार्जिन होते हुए दिख रहे हैं। हालांकि इन्होंने इस बार बोनस भी दिया है वन रेशो वन का, तो बोनस भी जो है कंपनी देती हुई दिखी है। अब बात कर लेते हैं कि Elgi इक्विपमेंट के कैसे जो है रिजल्ट्स आते हुए दिख रहे हैं। एल्गी इक्विपमेंट्स ने बाकी में बेहतर परफॉर्म किया है, आप देख सकते हैं Q on Q, Y on Y, quarter ended and year ended भी बढ़िया परफॉर्मेंस है। और मार्जिन भी अगर देखेंगे तो इनके जो है बारह चौदह परसेंट के जो है मार्जिन है कंपनी के, और इन्होंने जो है एक रुपये पंद्रह पैसे का डिविडेंड भी दिया है। इन सारे स्टॉक्स में अगर देखा जाए कि किनका जो है सबसे बढ़िया जो है रिजल्ट आता हुआ दिखा है तो मैं कहूँगा Elgi इक्विपमेंट बहुत ही शानदार रिजल्ट है। एंड साथ के साथ अगर बात करें बीकेटी बालकृष्ण इंडस्ट्री बहुत ही बढ़िया रिजल्ट, आयशर मोटर बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है, JK Paper. तो इन चार स्टॉक्स के रिजल्ट जो है बहुत ही बढ़िया आते हुए दिखे हैं। इन स्टॉक्स को ज़रूर जो है आप रिव्यू कर सकते हैं, इन पे जो है आप बिल्कुल जो है नज़र बनाए रख सकते हैं, क्योंकि पेपर सेक्टर का ये दिग्गज बढ़िया काम करता हुआ दिख रहा है, टायर सेक्टर का ये दिग्गज और जो स्टॉक्स इसके सेक्टर के उनको जो है कम्पीट करता हुआ दिख रहा है। एंड आयशर मोटर ये भी स्टॉक जो है कहीं ना कहीं बढ़िया परफॉर्म आ रही है, इनकी भी अर्निंग्स जो है अच्छी आती हुई दिख रही हैं। एंड साथ के साथ Elgi इक्विपमेंट बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस। तो आ, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और बिल्कुल आपके पास में अगर कोई और भी स्टॉक इनमें से अगर है या किसी अदर स्टॉक के बारे में जो है आप जानना चाहते हैं तो ज़रूर जो है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप जो है लिख सकते हैं। Thank you for watching this video.